हिंदू पंचाग के अनुसार श्रावन अधिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथी के दिन विभुवन संकष्टी चतुर्थी व्रत रखा जाता है पूर्निमा के बाद आने वाली कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को संकष्टी चतुर्थी कहते हैं इस दिन भगवान गणेश की पूजा अर्चना करने से व्यक्ति के जीवन से आ रही बाधाएं दूर होती हैं साथ ही इस दिन चंद्रमा की पूजा विशेश महत्व है विभुवन संकष्टी चतुर्थी तिथी का महत्व श्रावन अधिक मास की चतुर्थी तिथी को विभुवन संकष्टी चतुर्थी व्रत किया जाता है ये दिन मुख्य रूप से भगवान गणेश की आराधना के लिए समर्पित है साथ ही इस दिन चंद्र देव की पूजा का भी विशेश महत्व है इस दिन पूरे श्रद्धा भाव के साथ व्रत करने से व्यक्ति के जीवन में आ रहे सभी कष्ट दूर हो जाते हैं साथ ही बल एवं बुद्धी का आशीरवाद प्राप्त होता है इस व्रत को करने से कई प्रकार के ग्रह दोश से भी मुक्ति प्राप्त हो जाती है जाने चंद्र पूजा विधी विभुवन संकष्टी चतुर्थी के दिन विधी विधान के साथ भगवान गनेश की पूजा करें गनपती जी का अभिशेक करें उनको वस्त्र जनेव, चंदन, फूल, माला आदी चड़ाएं अब गनेश जी को उनका प्रिय भोग जैसे मोदक या लड्डू का भोग लगाएं इसके साथ ही ओम गम गनपत्ये नमो नमह मंत्र का जाप करें रात के समय में चंद्र देव की पूजा करें शुब मुहूर्त में उन्हें दूध और जल में अक्षत और सफेद फूल डाल कर अरग्य दें चंद्रमा पूजा करने से संकष्टी चतुर्थी व्रत की पूरा फल प्राप्त होता है विभुवन संकष्टी चतुर्थी के दिन 4 अगस्थ 2023 को चंद्रोदे रात शुन्य नौ बज कर 20 मिनट पर होगा ऐसे करें व्रत का पारण विभुवन संकष्टी चतुर्थी व्रत सूर्योदे से लेकर चंद्रोदे तक किया जाता है चंद्रमा को अर्गिया देने के बाद ही व्रत का पारण किया जाता है संकष्टी चतुर्थी तिथी का समापन 5 अगस्थ 2023 को सुबह शुन्य नौ बज कर 49 मिनट पर होगा शाम को चंद्रोदे होने के बाद चंद्रदेव को अर्गिया देने के बाद उन्हें सिंदूर अक्षत चड़ाकर भोग लगाएं इसके बाद अपना व्रत खोलें नमक वाली चीजे खाकर व्रत का पारण न करें केवल सात्विक भोजन या फलाहार ही ग्रहन करें और तामसिक भोजन से परहेज करें